जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बहुत अच्छी एक आपको छोटी सी बात बताने वाले हैं जो आपके व्यापार के लिए, आपके परिवार के लिए, आपकी धन समृद्धि के लिए, बरकत के लिए बहुत ही अच्छा एक प्रयोग है। छोटा सा प्रयोग है और एक रुपया भी उसमें हमारा लगता नहीं है। बस उसको समझने और उसको आपको मिलने की बात है, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आइए पहले आज का हम पंचांग देखें। तेरह मई सन 2023, दिन शनिवार, संवत 2080, ज्येष्ठ मास, कृष्ण पक्ष, तिथि आज अष्टमी है। सुबह सुबह छह बजकर के इक्यावन मिनट तक थी, अब नवमी प्रारंभ हो चुकी है। नक्षत्र धनिष्ठा, राहु काल नौ से साढ़े दस, दिशाशूल पूर्व दिशा। अब देखिए, कई बार हमारे आसपास ऐसी वनस्पतियां होती हैं जो वनस्पति हमारे जीवन को बदल देती है। तो वास्तव में ये एक ऐसी वनस्पति है जो बहुत अच्छे तरीके से घर की समृद्धि को प्रदान करने वाली है। क्या? श्यामा तुलसी के अंदर लगी हुई खरपतवार। कैसे? ऐसे समझो, जैसे आपने तुलसी सबने देखी है, सबके घर में तुलसी होती है और तुलसी पूजनीय है, सब तुलसी की पूजा करते हैं। तुलसी कई प्रकार की होती है, उसमें एक होती है श्यामा तुलसी। तो जिनके घर में श्यामा तुलसी हो, और अक्सर हम गमलों में ही घर में बोते हैं, तुलसी माता को रखते हैं, तो जिनके घर में श्यामा तुलसी हो और तुलसी के गमले में अपने आप एक खरपतवार घास होती है, वो उगाए। आप एक नज़र देखिए इस प्रकार से, ऐसी तुलसी में खर खरपतवार एक ऐसी घास उगाए, स्वयं अपने आप उगाए, तब क्या करें? शुक्ल पक्ष का बृहस्पतिवार हो, शुक्ल पक्ष का गुरुवार, उस दिन चाकू से नहीं काटना, किसी चांदी से वो खर खरपतवार को काट लें, प्रणाम करें पहले, आज्ञा लें और फिर उसको नीचे से हल्का सा चांदी का कोई घर में सिक्का वगैरह सबके होता है, उसको काटना क्या होता है, ऐसे चलाओगे वो अपने आप कट जाएगी। चार पाँच छः खत खरपतवार लेकर के, वो घास लेकर के साफ पीले कपड़े में लंबी लंबी रख दो, ऐसे फोल्ड सा कर दो। फोल्ड करने से पहले अपने जहाँ पूजा पाठ करते हो वहाँ कपड़ा बिछा दो, उस घास को धो करके छींटा मार के साफ कर लें और उसे उस पीले कपड़े के ऊपर रख दें। उस पर हल्का सा तिलक लगा दें, हल्दी का तिलक लगा दें, हल्का सा उस पर चावल चढ़ा दें, धूप दीप दे करके प्रणाम कर लें और ऐसी भावना करें कि हे दिव्य वनस्पति, मैं आपको अपने उद्योग स्थल में स्थापित कर रहा हूँ या अपने गल्ला लॉकर तिजोरी में या अपने घर में, आपकी कृपा से मेरे घर में धन संपदा समृद्धि बनी रहे। कई बार कुछ परिवारों में धन आता तो बहुत है लेकिन रुकता नहीं है, समृद्धि नहीं बन पाती है, जुड़ाव नहीं हो पाता है। तो हर स्थिति में इस प्रकार से रखी गई खरपतवार आपको बहुत लाभ देगी। ये बहुत बार हमने इस प्रयोग को पहले भी बताया है, हजारों लोगों ने इसको देखा है, अनुभव सिद्ध में ये बात आई है। लेकिन ये ध्यान रखें, लंबी एक सिरे वाली घास पतली पतली सी अच्छी होती है, वो हमें मिल जाए हरी हरी सी बढ़िया सी, और बृहस्पतिवार का दिन हो, शुक्ल पक्ष का दिन हो, उस दिन इस दिव्य वनस्पति को रखा जाता है। और वास्तव में हमारा जीवन औषधियों से, वनस्पतियों से हमारा जीवन बहुत लाभान्वित होता है। पहले हम लोग क्या करते थे, आपको याद हो, ज़्यादातर हम वनस्पतियों के संपर्क में रहते थे। पेड़ के नीचे सोना, बैठना, खेलना, है ना, उसकी छाया में रहना। अब ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, बीमारियां बढ़ गई हैं। और तो और पहले हम, आप अपनी भाषा में क्या कहते हो, चारपाई, सुना है ना नाम, चारपाई या खाट कह लें उसको, है ना, उस पर हम सोया करते थे, बिल्कुल स्वस्थ शरीर रहता था। अब बेड हैं, फोल्डिंग है, लोहे के बिस्तर पर हम सोते हैं, तो वो बात नहीं आती है। अब वो जो चारपाई हुआ करती थी, खाट हुआ करती थी, भाई वो पूरा हम उसके औषधि के संपर्क में रहते थे, वनस्पति के संपर्क में रहते थे। भाई चारों तरफ उसमें लकड़ी लगी होती थी, वनस्पति होती थी, और जिस जिससे वो बुनी जाती थी उसे बाण कहते हैं। तो वो सन का होता था या मूंज का होता था, वो भी वनस्पति है। इसलिए वनस्पति से जब से हम दूर चले जा रहे हैं, तब से हमारे जीवन में सुख शांति और छिनती जा रही है और स्वास्थ्य भी खराब होता जा रहा है। ऐसे ही कुछ जैसे हत्ता जोड़ी है और बहुत सारी वनस्पतियां हैं, यदि उन्हें आप विधि विधान के साथ अपने पूजा स्थल में या घर में स्थान देते हैं या हिसाब से उनको रखते हैं तो वास्तव में बहुत लाभ मिलता है। घर घर में तुलसी माता अपनी कृपा बरसाती हैं, श्रद्धा होनी चाहिए। जिस घर में तुलसी माता चल नहीं पाती, यानी कि फल फूल नहीं पाती, वह निश्चित पितृदोष होता है, या उस घर के ग्रह बहुत कमजोर होते हैं, या उस घर में एक बहुत बड़ी अशुद्धि भी होती है।
ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन बहुत काम की बातें हैं। भविष्य में फिर हो सकता है आपको तुलसी माता के अनेकों प्रयोग हैं, वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन आज तुलसी में उगी उगी हुई ये खरपतवार आपका बहुत काम आएगी। इस प्रयोग को आप स्वयं भी करें, शेयर भी करें, अपने घर संबंधों में भी ये प्रयोग कराइएगा। आइए, समय चला आज की ध्यान साधना का। भगवती तुलसी की बात की है तो भगवती से ही जुड़ते हैं। हे माँ, सबको श्री समृद्धि आप प्रदान करें।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वाक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्या विःकरवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, हमारे मुख्य चैनल से और फेसबुक पेज से जरूर जुड़े रहिएगा। कुछ न कुछ काम की बातें आपके हाथ लगती रहेंगी, आपको लाभ मिलता रहेगा।
और जैसे हमने पितृदोष की बात की है, पितृदोष और अनेकों प्रकार के दोषों का शमन एक विशेष पूजा के माध्यम से भी होने जा रहा है 18 जून को। एक विशेष कार्यक्रम है, सभी के लिए निःशुल्क है और मेरे हिसाब से सीट्स तो इसमें फुल हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी कहीं कोई गुंजाइश रही तो आप लोगों को ज़रूर बताया जाएगा। और 18 जून का ये विशेष कार्यक्रम है, उसके बाद भी अन्य कार्यक्रम होते रहेंगे। आप हमारे इस प्रकार के आध्यात्मिक जो कार्यक्रम होते हैं उनसे जुड़ने का भी प्रयास किया करें। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
तो आपने एक हमको ग्यारह लौंग और बजरंग बाण की बात की थी तो मैंने अपने पोते के लिए मतलब पोता जो है मेरा हमेशा जब भी कहीं बाहर निकलता था बहुत चुलबुल टाइप का है तो उसको हमेशा कुछ न कुछ होता रात भर रोता था। अच्छा। लेकिन वो ग्यारह लौंग को ग्यारह बार मैंने वो किया और ग्यारह दिन तक किया और एक इक्कीस दिन है उसके बाद से अभी तक तो कभी घूमने जाता है तो उसको कुछ नहीं होता है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।